गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। तो मॉर्निंग के साढ़े छः बज रहे हैं और काफ़ी उजाला भी हो गया और उठने के बाद तुरंत से यही झाड़ू ही लगा रहे हैं मॉर्निंग में, क्योंकि रूम का झाड़ू तो हो गया है, छः बजे उठ गए थे और इस समय काफ़ी लेट भी हो जा रहा है क्योंकि थकान भी हो जा रहे हैं काम की वजह से। और उधर धान का पिटाई चल रहा था और इसके बाद से धान का पिटाई, जैसे ही धान का काम हमारा फिनिश हुआ वैसे ही फिर अपना ये साफ़ सफाई का काम हमने चालू कर दिया है। तो इधर का तो लिपाई पुताई का काम हमारा फिनिश हो चुका है, बरामदे से लेकर और सामने के कच्ची रसोई तक का। तो बस अब यहाँ देख सकते हैं हमारा झाड़ू भी हो चुका है, कचरा उठा लेते हैं और कचरा उठाने के बाद फेंक देते हैं कचरा उधर। और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी को दबाकर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। और उधर से हम बाल्टी लेते आए हैं और यहाँ सृष्टि अपना टिफिन साफ कर रही है क्योंकि मॉर्निंग का जो नाश्ता का काम है खुद से कर लेती है और मुझे उसका टेंशन नहीं रहता है। और मेरा मेरा क्या है कि मैं चाय तो पी लेती हूँ क्योंकि चाय के लिए बिल्कुल भी मुझे वेट नहीं करना होता है कि नहाएंगे पूजा करेंगे तभी पिएंगे, क्योंकि चाय के बिना मॉर्निंग में मेरा कोई भी काम ही नहीं हो सकता है फटाफट से, क्योंकि काम भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं और ठंड का मौसम भी है। तो चाय हमारा तैयार भी हो चुका है। तो सबसे पहले हम सबके लिए छान देते हैं चाय को, इसके बाद से खुद के लिए भी चाय ले लेते हैं। चाय पीने के बाद तो फिर चलते हैं अपने काम में लग जाते हैं, क्योंकि आज जहां हमारा धान पिटाई हो रहा था उधर का साफ़ सफाई करना है। और यहाँ पर देख सकते हैं सासू माँ भी आ गई हैं, तो मॉर्निंग का ही टाइम है और सनी के पापा अभी सोए हुए हैं। तो बस सबके लिए हमने चाय तैयार कर दिया है। सृष्टि पानी लाकर दी है अपने पापा को, तो वो अपना मुंह धुल लेंगे और मुंह धुलने के बाद तो फटाफट से वो भी चाय पी लेंगे। और यहाँ देख सकते हैं नाश्ते का बर्तन जो इकट्ठा हुआ था, सृष्टि नाश्ता तैयार की थी तो उसको भी हमने इकट्ठा कर लिया है, क्योंकि लगे हाथ इसको भी मांज कर रख देंगे तभी सही रहेगा। और रात का तवा भी है क्योंकि रात में तवा नहीं मांजे थे, सारा बर्तन मांज लिए थे तो और रख दिए थे उसको। और यहाँ ये दरी है जो कि जैसे फर्श पे ऐसे ही बिछा देते हैं, आने जाने में जो भी धूल मिट्टी हो इसी पे लगे, तो इसको साफ़ करना है क्योंकि एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया है। और ये बाहर वाला जहाँ धान पिटाई हो रहा था वहीं पर हम इसको बिछाए हुए थे, तो इसको अच्छे से हम डिटर्जेंट डालकर साफ़ कर लेते हैं। और इसके बाद से फिर इसको फरियाने के बाद सूखने वाले में डाल देंगे, सूख जाएगा। क्योंकि मिट्टी काफ़ी था इसीलिए हमने मशीन के अंदर इसको नहीं डालना, धुलने के लिए नहीं डाला। तो और यहाँ पर अब सब कुछ तो कपड़े वगैरह जो भी थे धुल लिए हैं। ये साड़ी धुली हुई है, सीढ़ी पे रखा है, लेकिन गिर गया था नीचे, तो हमने कहा बस इसको ऐसे ही पानी में भिगो कर और सुखा कर डाल देते हैं, क्योंकि ऐसे डाल देंगे, धुला हुआ कपड़ा है पर गिर गया था, हवा बहुत तेज था शाम को। तो लगे हाथ इसको भी हम धुल लेते हैं। जो नाश्ते का बर्तन है, सृष्टि ने अपना इतना बर्तन कर दिया है मॉर्निंग में, कुछ चाय का हो गया है और कुछ वो बनाई थी नाश्ते में मटर वगैरह, हरा मटर का कुछ, तो फिर वो भी हो गया है। तो अब यहाँ इसको धुलने मांजने के बाद तो फिर अब चलते हैं यहाँ से जो लिपाई का काम है उसको भी कर लेते हैं, क्योंकि नहाने से पहले कर लेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि नहाने के बाद बहुत ज़्यादा जैसे दिक्कत हो जाता है और कितना भी बचाएं साड़ी वगैरह में लग ही जाता है। पर कभी-कभी अगर टाइम नहीं हो पाता है मॉर्निंग में तो नहीं भी कर पाते हैं। तो हमने कहा अभी टाइम है थोड़ा सा, तो फटाफट से थोड़ा सा ही है, ज़्यादा नहीं है लिपाई का काम करने के लिए, तो कर भी लेते हैं। और इसी गोबर तो बहुत कम था और उसी में हम लाल मिट्टी डाल दिए हैं, क्योंकि थोड़ा सा देखने में अच्छा लगने लगे, क्योंकि वहाँ पर धान पिटाई हुआ था तो धूल मिट्टी भी काफ़ी ज़्यादा हो गए थे और देखने में भी बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। तो हमने कहा बस कुछ ऐसे ही लिपाई कर दे रहे हैं आज इस रूम का। और देख सकते हैं काफ़ी ख़राब हो गया है। और यहाँ ऐसे ईंट लगाकर हम सीढ़ी जैसे ऐसे बना दिए हैं आने जाने के लिए, थोड़ा ऊंचा टाइप में, लेकिन ये इधर उधर हो जा रहे हैं जो भी ईंट है। तो इसको हम अच्छे से मिट्टी भिगोकर और सीढ़ी तैयार करेंगे यहाँ पर, जैसे आने जाने में बच्चों को भी प्रॉब्लम ना हो, नहीं तो फिर जैसे कभी अगर पैर इधर उधर हो जाएगा, ईंट वगैरह से चोट भी लग जाएंगे, तो ये सब का ध्यान देना पड़ता है। तो ऐसे ही मैं ही लगा दी थी ये जो ईंट लगे हुए हैं, क्योंकि वो जो चौखट है, दरवाज़ा दिख रहा है काफ़ी ऊंचा है और वहीं से एंट्री होता है हमारा जो बाहर जाने का, दुकान के सामने जाने का। तो यहाँ अब मैं कर ले रही हूँ इसी से लिपाई पुताई अपना। और मैं अपना होम टूर का यहाँ का पूरा ब्लॉग जो है वीडियो आप लोगों को जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूँगी फ्रेंड्स। आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रहिएगा और बताइएगा कि हमारा ब्लॉग कैसा लगा आपको, क्योंकि आपके कमेंट से हमारा हौसला भी बढ़ता है और अच्छे अच्छे ब्लॉग बनाने का मौका भी मिलता है, क्योंकि आप लोगों के कमेंट के ज़रिए ही हम जो भी कुछ जैसा ब्लॉग बना रहे हैं। तो आप लोग बताइएगा कि अगर हमारे ब्लॉग में कोई भी कमी हो तो फिर उस कमी को भी सुधारने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आप ही लोगों के कमेंट से हमें सुझाव भी मिलता है अच्छे अच्छे। और जो भाई बहन हमारे वीडियो को देखते हैं और प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं, बहुत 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 दिल से धन्यवाद फ्रेंड्स। और जो भाई बहन हमारे वीडियो को देखते हैं पर कमेंट नहीं कर पाते हैं, उनको भी बहुत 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 धन्यवाद। और खुश रहिए आप लोग भी।
अपने जीवन में मस्त रहिए। और यहाँ देख सकते हैं हमारा उस साइड का रूम का तो लिपाई हो गया, पर हमने कहा कि थोड़ा सा बच गया है तो इसको हम यहाँ पर यूज में ले लेते हैं। ये मेन गेट है हमारा, तो मेन गेट का लिपाई तो ज़रूरी ही है। और वैसे बुधवार का दिन है आज, तो फिर यहाँ मेन गेट पे लिपाई कर दे रहे हैं। और लिपाई के लिए बस हम दो दिन नहीं लिपाई करते हैं, तीन दिन, क्योंकि मंगलवार और शनिवार, गुरुवार, और ज़्यादातर गुरुवार को तो बिल्कुल भी मेरा लिपाई पुताई कुछ भी ये सब नहीं होता है। जो भी है साफ़ सफाई का काम, कपड़े धुलाई का काम। तो वहाँ से लिपाई पुताई करने के बाद फ्रेंड्स, नहाने के बाद हमने पूजा भी कर लिया है, पूजा हो चुका है हमारा। अब बस यहाँ पर हम तड़का लगाकर सब्जी भी छौंक दिए हैं, मसाला वगैरह भी डाल दिए हैं। तो अब इसको ढक देते हैं, पकते रहेगा तब तक आटा लगा लेते हैं और नाश्ते के लिए पूड़ी बना देते हैं। वहाँ से फिर कोई भी क्लिप नहीं ले पाए थे फ्रेंड्स। और छोटा सा ही दिन है, छोटे छोटे काम को निपटाते निपटाते शाम हो ही जा रहा है। और अब यहाँ पर हो गया है शाम के साढ़े तीन। हमने कहा वीडियो का एंड भी कर लेते हैं क्योंकि काफ़ी लेट भी हो रहा है, अपलोड होने में भी टाइम लगेगा, क्योंकि आज बुधवार है तो बुधवार का ही ये डेली डेली का ब्लॉग हम डेली अपलोड करते हैं, ऐसा नहीं है कि एक दिन पहले का ब्लॉग अपलोड करें। और यहाँ पर देख सकते हैं पीछे का कुछ आप लोग नज़ारा देख लीजिए, क्योंकि जब भी पीछे से वीडियो का एंड करते हैं आप लोगों को दिखाते हैं ज़रूर। और हमारे यहाँ तो ठंड का काफ़ी ज़्यादा माहौल एकदम बढ़ गया है। और आप लोगों के यहाँ ठंड का क्या हाल है आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आज पूरे दिन से धूप देखने का बिल्कुल भी बिल्कुल धूप दिखा ही नहीं, तो देखेंगे कहाँ से। और बहुत ज़्यादा ठंड था मॉर्निंग से शाम तक, बस ऐसे जैसे मौसम आप लोगों को दिख रहा है बस ऐसे ही मौसम बना पड़ा हुआ है और बिल्कुल भी धूप नहीं हुआ। और इस टाइम पे तो क्या है कि गेहूं वगैरह अगर धुल दें तो फिर उसको सुखवाते सुखवाते पंद्रह दिन महीनों लग जाते हैं सूखने में। तो बस फ्रेंड्स अब यहीं पे करते हैं अब वीडियो का एंड, मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल। तब तक बाय बाय, वीडियो देखने के लिए थैंक यू.